गुड इवनिंग गाइस, कैसे हैं आप सभी के सभी? I hope सभी हेल्दी हैं, कंसिस्टेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं। तो आज फिर से IBPS PO के इंटरव्यूज थे। दो कैंडिडेट हैं हमारे पास जिन्होंने आज इंटरव्यू दिया था और उनका INTERVIEW EXPERIENCE मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो एंटर किया, एंटर करते ही ग्रीटिंग्स वगैरह, देन इनसे इनका एजुकेशन बैकग्राउंड पूछा गया, देन इनसे ग्रेजुएशन जो इन्होंने की थी दूसरे स्टेट से की थी, तो पूछे कि दूसरे स्टेट से क्यों किया आपने, अपने स्टेट से क्यों नहीं किया, तो इसका इन्होंने रीजंस दे दिया था। केमिस्ट्री से इन्होंने बीएससी की है, तो उससे रिलेटेड कुछ सवाल थे। देन बैंकिंग से रिलेटेड अगर बात करें तो बैंकिंग से रिलेटेड पूछा गया था types of account, government deposit account के बारे में पूछा गया था। देन सुकन्या समृद्धि एलिजिबिलिटी और उसकी मैच्योरिटी के बारे में पूछा गया था। Difference between cheque and DD पूछा था। एक सिचुएशनल क्वेश्चन भी डीडी के रिगार्डिंग रखा था। यूपीआई पूछा था, यूपीआई क्या होता है, एनपीसीआई क्या होता है ये पूछा था, और एमएमआईटी क्या होता है ये भी इनसे पूछा गया था। इसी के साथ इनका इंटरव्यू कंक्लूड हो गया था। देन आ जाते हैं हम हमारे सेकंड कैंडिडेट की पे। चलिए, तो एंटर किया, एंटर करने के बाद इनसे पूछा गया, क्योंकि इन्होंने बीएससी के साथ एमएससी भी कर रखी है, तो इनसे पूछा कि यार एमएससी के बाद आपने पोस्ट ग्रेजुएशन भी की है, तो आप अपनी फील्ड में जाते हैं, आप बैंकिंग में क्यों आना चाहते हैं? तो इसके लिए इन्होंने अच्छे से, आ, अच्छे से प्रिपेयर किया, आ, अच्छे से इन्होंने आंसर किया। और इनसे ये भी पूछा गया कि यार आपने जो पोस्ट ग्रेजुएशन इन्होंने फिजिक्स में की है, तो फिजिक्स का बैंकिंग के अंदर क्या फ़ायदा आ सकता है, आपकी जो क्वालिफिकेशन है उसका कैसे यूज़ करोगे अपने जॉब के अंदर। देन इनसे पूछा गया कि आप क्या-क्या बैंकिंग से रिलेटेड क्या-क्या पढ़ कर आए हो, तो इन्होंने बताया। देन इनसे पूछा गया पब्लिक कंपनीज और प्राइवेट क्या होती है, क्या रहता है, और पब्लिक सेक्टर बैंक्स और प्राइवेट सेक्टर बैंक्स में क्या डिफरेंस होता है ये पूछा गया। टाइप्स ऑफ बैंक पूछे गए, पेमेंट्स बैंक के बारे में पूछा गया, आ, आ, शेयर मार्केट में इंडेक्सेस क्या होते हैं ये पूछा गया। आ, नेक्स्ट पूछा गया कि बिजनेसेस में जनरली हम देखते हैं कि लड़कियों का कम रुझान रहता है, कम जाती हैं, तो उसका रीज़न आपको क्या लगता है? आ, और फिर ये भी पूछा कि, कि आ, जो लड़कियां हैं उनका इंटरेस्ट ज़्यादा बने इस फील्ड में, इसके लिए आप क्या कर सकते हो, इसके लिए आप क्या सजेशन देना चाहोगे। आ, बाकी इनके हॉबीज़ से रिलेटेड कुछ सवाल पूछे गए थे, जो इनसे हॉबीज़ पूछी गई और हॉबीज़ से रिलेटेड ही दो तीन क्वेश्चंस और पूछे गए, और इसी के साथ इनका इंटरव्यू भी कंक्लूड हो गया। तो ये दो कैंडिडेट थे आज के इंटरव्यूज़ के। तो जाने से पहले मेरे दो सजेशंस रहेंगे, एक तो INTERVIEW videos Playlist का, उसमें ये वीडियो आपको मिल जाएगा, साथ ही साथ और बहुत सारे एक्सपीरियंसेस भी हैं और बहुत सारे रेलिवेंट सेशंस भी हैं जिनको आपको ज़रूर देख के जाना है। साथ ही साथ ऑलिव बोर्ड की ओर से जो एक फ्री बुक है इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए, वो ज़रूर कंप्लीट करके जानी है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है जैसे मैंने कहा, और उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और इंटरव्यू वीडियोस का प्लेलिस्ट का भी जो लिंक है नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये दोनों ज़रूर ज़रूर कंप्लीट करने हैं, ठीक है। Now this all for today session, take care.